हेलो दोस्तों, नमस्कार। दोस्तों, हमारे यूट्यूब चैनल पर आप सभी का स्वागत है। अगर अभी तक आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ इसे सब्सक्राइब कर लीजिए। तो पिछली वीडियो में मैंने आपको जो है फुटबॉल आ, मतलब पोलो से संबंधित तथा बैडमिंटन से संबंधित जितने भी कप थे और जितने भी प्रश्न बन सकते थे मैंने उन पर चर्चा की। आज का जो हमारा वीडियो है वह फुटबॉल से संबंधित कप से होने वाला है। इसमें हम आपको ट्रिक के माध्यम से बताएंगे। तो आइए शुरू करते हैं। इसका जो ट्रिक होगा, फिर सीसू संग युवा डमरू बचा, यह आपको लिख लेना है, ठीक है। उसके बाद में आपको ऐसे फी से फीफा कप, रा से रोवर्स कप, सी से सीजर्स कप, सु से सुब्रतो मुखर्जी कप, सम से संतोष कप तथा यू से यूरो कप और डा से डूरंड कप, मा से मर्डेका कप। तो आपको फिर सीसू संग युवा डमरू बजा, ये ऐसे याद करेंगे तो आपको इतने सारे कप ऐसे ही याद हो जाएंगे, जिसमें से फुटबॉल से संबंधित ये सारे कप हैं। फुटबॉल से संबंधित कप आपको एक बार फिर से रटा देते हैं। FIFA cup, Rovers cup, Caesars cup, Subroto Mukherjee cup, Santosh cup, Euro cup, Durand cup, Merdeka cup. यह कप सारे फुटबॉल से संबंधित कप हैं, ठीक है। अब आइए देखते हैं इससे संबंधित कुछ क्वेश्चन और कौन कौन से क्वेश्चन कैसे पूछे जाते हैं उसको हम लोग पढ़ेंगे। फुटबॉल का मक्का, तो फुटबॉल का मक्का किसको कहा जाता है? ब्राजील को कहा जाता है। ब्राजील को कहा जाता है फुटबॉल का मक्का। फुटबॉल की समयावधि जो होती है वह नब्बे मिनट की रहती है। कितने मिनट की रहती है फुटबॉल की समयावधि? तो यह नब्बे मिनट की रहती है। इसमें नब्बे मिनट तक खेल खेला जाता है। पैंतालीस से पैंतालीस मिनट के दो हाफ होते हैं, यानी पैंतालीस मिनट के एक होते हैं तथा पैंतालीस मिनट की दूसरी पारी होती है, यानी टोटल कुल मिलाकर के नब्बे मिनट का खेल होता है, ठीक है। फुटबॉल जो है वह ब्राजील फ्रांस का राष्ट्रीय खेल है। कहाँ का है? फ्रांस और ब्राजील का राष्ट्रीय खेल। कौन सा खेल है? फुटबॉल जो है ब्राजील और फ्रांस का राष्ट्रीय खेल है। David Beckham, Sisir Ghosh, Ronaldo, Pele, Baichung Bhutia, Ronaldinho, Zinedine Zidane इसके कुछ प्रसिद्ध खिलाड़ी हैं। कौन कौन से हैं? डेविड बेकहम है, शिशिर घोष, रोनाल्डो, पेले, बाईचुंग भूटिया, रोनाल्डिनो और जिनेदिन जिदान जो है यह सारे मतलब फुटबॉल के खिलाड़ी हैं जो कि प्रसिद्ध खिलाड़ी हुए हैं। अगर इनका नाम आता है तो आपको फुटबॉल पर टिक करना है।
इसका पहला विश्व कप जो है 1930 में उरुग्वे में आयोजित किया गया था। कहाँ पर आयोजित किया गया था? यह जो है 1930 ईस्वी में उरुग्वे में आयोजित किया गया था। इसे प्रतिवर्ष चार प्रतिवर्ष चार वर्ष बाद आयोजित किया जाता है। कितने वर्ष बाद आयोजित किया जाता है? तो यह जो है चार वर्षों के बाद में आयोजित किया जाता है। यह 2014 का विश्व कप ब्राजील में खेला गया था, जबकि 2018 का विश्व कप रूस में हुआ था। ठीक है, 2014 का फुटबॉल विश्व कप जर्मनी ने चौथी बार जीता था। तो अगर देखा जाए 2014 में फुटबॉल विश्व कप किसने जीता था, तो जर्मनी जो जो है जीता था, जो कि चौथी बार जीता था। जर्मनी ने फाइनल में अर्जेंटीना को एक जीरो से हराया था। कैसे किस कैसे जिताया था? वन जीरो से हराया था। इस मैच के हीरो जो है मारिया गोएट्स रहे। इससे पहले जर्मनी ने 1990 में जर्मनी ने यह खिताब जीता था। ठीक है, गोल्डन बूट कोलंबिया के जेम्स रोड्रिगेज ने जीता, गोल छः से। Golden ball Lionel Messi Argentina को मिला। Golden gloves Manuel Neuer German goalkeeper को मिला था। यह 2014 की बात हो रही है। जर्मनी के कप्तान टेरी मेशर रहे। गोल्डन बूट जेम्स रोड्रिगेज थे। गोल्डन बॉल लियोनल मेसी तथा गोल्डन ग्लव्स जो है मैनुअल न्यूयर थे। ठीक है, अब आइए देखते हैं क्रिकेट से संबंधित ट्रॉफी एवं कप। तो क्रिकेट से संबंधित ट्रॉफी एवं कप जो है वह ऐसे याद करेंगे हम, डी आई डी में आर जे सी के गया। ठीक है, इससे क्या हो जाएगा, डी से हो जाएगा आपका दिलीप ट्रॉफी, आई से होगा ईरानी ट्रॉफी, डी से होगा देवधर ट्रॉफी, आर से होगा रणजी ट्रॉफी, झांसी ट्रॉफी जैसे तथा सी के से सी के नायडू ट्रॉफी। तो क्रिकेट से संबंधित कौन कौन सी ट्रॉफियां हैं? Duleep trophy, Irani trophy, Deodhar trophy, Ranji trophy, Jhansi trophy तथा सी के नायडू ट्रॉफी। यह सारी ट्रॉफियां जो है वह क्रिकेट से संबंधित है। इसे भी अपनी कॉपी में आप लोग नोट डाउन कर लीजिए। ठीक है, अब आइए देखते हैं इससे संबंधित जो है क्वेश्चन।
क्रिकेट खेल का जन्मदाता इंग्लैंड को माना जाता है। क्रिकेट खेल का जन्मदाता किसे माना जाता है? तो क्रिकेट खेल का जन्मदाता जो है वह इंग्लैंड को माना जाता है। क्रिकेट के स्टंप की लंबाई लगभग बहत्तर सेंटीमीटर होती है। कितनी होती है क्रिकेट स्टंप की लंबाई? तो वह जो है बहत्तर सेंटीमीटर की होती है। विश्व कप 2015 का आयोजन ऑस्ट्रेलिया एवं न्यूजीलैंड में किया गया था। विश्व कप 2019 का आयोजन इंग्लैंड में किया गया। बल्ले की लंबाई जो है छियानबे पॉइंट छः सेंटीमीटर तथा चौड़ाई बाईस पॉइंट नौ सेंटीमीटर होती है। इसके स्टाम्प की लंबाई लगभग बहत्तर परसेंट होती है, जो कि मैंने पहले ही बता दिया है। क्रिकेट की गेंद का भार 155 से एक सौ अड़सठ ग्राम होता है। इसके पिच की लंबाई 22 गज, जो कि 20.11 मीटर होती है। ठीक है, तो यह सारे रहे आपके स्पोर्ट्स से संबंधित, जिसमें हमने फुटबॉल तथा क्रिकेट से संबंधित ट्रॉफी तथा उससे संबंधित प्रश्न पर चर्चा की। आशा करते हैं वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। अगर आपको यह वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन प्रेस कर दें, जिससे कि हमारे वीडियो डालते ही आपको नोटिफिकेशन मिल सके। तो चलिए, थैंक यू, जय हिंद, जय भारत।